ओके फ्रेंड्स तो ये वोडाफोन की तरफ से एक अपडेट आया है कि government does not want to run the company, यानी गवर्नमेंट कंपनी को चलाना नहीं चाहता है, वो सिर्फ एक स्टेक होल्डर बन के रहना चाहता है गवर्नमेंट, क्योंकि वो सपोर्ट कर रहे हैं। लाइक अभी जो टेलीकॉम इंडस्ट्री में लाइक वोडाफोन और भारती एयरटेल के काफ़ी डेप्थ था, तो वो लोग चाहते हैं कि लाइक तीन प्लेयर्स बने रहें, जैसे वोडाफोन है, जियो है और एक भारती एयरटेल है। अगर दो ही कंपनी एग्जिस्ट करेगी तो फिर एक्चुअली वो कॉम्पिटिटिव नहीं रहेगा, इसीलिए वो चाहते हैं कि वोडाफोन भी कंटिन्यू करे। इसीलिए गवर्नमेंट ने टेलीकॉम के लिए रिलीफ पैकेज दिया था कुछ महीनों पहले, और वो रिलीफ पैकेज वोडाफोन आइडिया ने एक्सेप्ट कर लिया है। तो उस हिसाब से गवर्नमेंट सबसे बड़ा शेयर होल्डर बन जाएगा वोडाफोन आइडिया का। और वोडाफोन आइडिया के जो एमडी और सीईओ है जो रविंद्र ठक्कर, उन्होंने क्लैरिफाई किया है कि भाई गवर्नमेंट कंपनी को चलाना नहीं चाहती, वो जस्ट ओवरऑल टेलीकॉम इंडस्ट्री को सपोर्ट कर रही है। लाइक तो गवर्नमेंट का करीबन thirty five, thirty five point eight percent stake होगा अभी वोडाफोन आइडिया में, और सबसे बड़ा शेयर होल्डर होगा कंपनी में। तो लाइक गवर्नमेंट अगर इतना कुछ कर रही है प्राइवेट कंपनीज के लिए भी, तो ये काफ़ी पॉजिटिव स्टेप है। और I don't know कि लाइक बाकी सब शेयर होल्डर्स किस हिसाब से इसको कंसिडर करते हैं, बट ओवरऑल अगर आप देखें तो ये बहुत ही पॉजिटिव स्टेप्स है। लाइक ऑल्दो गवर्नमेंट ने स्टेक बढ़ा दिया है तो यानी शेयर होल्डर्स सोचेंगे कि भाई अभी गवर्नमेंट कंपनी बन चुकी है, बट ऐसा नहीं है। लाइक ये एक प्राइवेट कंपनी है जिसको करंटली गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया है, क्योंकि उनका डेप्थ काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका था और इसकी वजह से उन्होंने कुछ लाइक उनको रिलीफ पैकेज दिया है, जिसमें लाइक अभी उनका लाइक हाईएस्ट शेयर होल्डर्स बन गए और लाइक ब्रिटिश टेलीकॉम जो वोडाफोन पीएलसी है उनका जो होल्डिंग है वो 44% से 28.5% आ चुका है, और आदित्य बिरला ग्रुप का करीबन seventeen, twenty seven point seven percent से 17.8% आ चुका है। तो अक्टूबर में ये रिलीफ पैकेज दिया था। ओके, तो एक्चुअली ऐसे देखने जाए तो ये लाइक वो लोग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया जो है, सूटी बोलता है, statutory undertaking of unit trust of India, उसको उसके थ्रू वो लोग लाइक स्टेक बाई कर रहे हैं और इक्विटी शेयर्स गवर्नमेंट को दस रुपये पर शेयर के प्राइस पे दे रहे हैं एंड फाइनल कंफर्मेशन डॉट देगा लाइक डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम। तो आई मेरे मेरे हिसाब से या ओवरऑल अगर आप कंसिडरेशन करो तो काफ़ी बड़ा एक हेडेक जो था कर्जे का वो वोडाफोन के लिए अभी फॉर टाइम बीइंग निकल गया है और कंपनी कंसंट्रेट कर सकती है बिजनेस को एक्सपेंड करने में और बिज़नेस को इम्प्रूव करने में, प्रॉफिटेबिलिटी है, रेवेन्यूज़ है, ये सब चीज़ों में काफ़ी फ़र्क पड़ सकता है अभी आगे चल के। और अगर वो फंड रेजिंग का भी सोच रहे हैं, जैसे पैसा जुटाने का भी सोच रहे हैं, तो वो भी एक अच्छा विकल्प होगा ये कंपनी के लिए, क्योंकि अभी ऑलमोस्ट कर्जा बहुत कम हो चुका है, तो लाइक ये भी हेल्प कर सकता है उनको। तो मेरे हिसाब से तो ठीक ठाक डिसीजन है, यानी लाइक जो कंपनी ऑलमोस्ट बैठ गई थी उसको थोड़ा सपोर्ट मिला है, लाइक स्टेरॉइड जैसा आप बोल सकते हैं कि government India, government of India थोड़ा सपोर्ट कर रही है और उसको वापस स्टेबल करना चाहती है लाइक तीसरी कंपनी को। तो देखते हैं आगे चल के कैसा ये मूव, I mean कैसा हम लोग अभी तो प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, लाइक आगे चल के कैसा हो, होगा ये कंपनी के लिए ये मूव की वजह से, वो तो टाइम ही बताएगा। बट एक ऑप्टिमिस्टिक स्टेप बोल सकते हैं हम गवर्नमेंट के साइड से। ओके फ्रेंड्स, होप ये वीडियो आपको पसंद आए। Thank you.